हम पढ़ रहे थे profit and loss. Profit and loss में हमने पिछली वीडियो तक क्वेश्चन नंबर 115 तक समाप्त किया था, ठीक है। आज बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की। तो क्वेश्चन नंबर 16 है क्या कि चीनी की कीमत 10% कम हो जाने पर एक उपभोक्ता दो सत्तर रुपये में 5 किलो चीनी ज़्यादा खरीद सकता है। तदनुसार चीनी का मूल्य, चीनी की मूल कीमत कम हुई कीमत का अंतर प्रति किलोग्राम कितना है, ठीक है ना। इस तरह क्वेश्चन को करने के लिए पहले क्वेश्चन को समझना जरूरी है, ठीक है ना। वरना तो इसके फॉर्मूले भी आते हैं, लेकिन फॉर्मूले से करना में कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए जो चीज़ बता रहा हूँ उसको समझो, ठीक है। मान लो कि जो व्यक्ति सामान खरीदने जाता है वो उसी दुकान से हर बार सामान खरीदता है, ठीक है ना। यानी कि जो व्यक्ति था वो उसकी दुकान क्या थी, फिक्स थी, यानी कि उसी दुकान पर वो हर बार जाता था चीनी खरीदने। और करता क्या था वो, दो सौ सत्तर रुपये देता था जाकर दुकानदार को, और दुकानदार जितनी भी किलो चीनी देता होगा वो दे देता था उसके, दस किलो पाँच किलो जितनी देता होगा, दो सौ सत्तर रुपये में चीनी देता था वो, दस किलो देता हो चाहे पाँच किलो देता हो, जितनी देता हो, ठीक है। तो इस बार जब अगली बार अगली बार व्यक्ति दुकानदार के पास चीनी खरीदने जाता है तो होता क्या है, व्यक्ति को नहीं पता कि प्राइस कम हो गया, व्यक्ति को नहीं पता प्राइस कम हो गया, लेकिन प्राइस कितना कम हो गया, प्राइस कम कितना हो गया, प्राइस कम हो गया दस परसेंट, प्राइस कम हो गया दस परसेंट, कितना कम हो गया, दस परसेंट प्राइस कम हो गया। लेकिन व्यक्ति को नहीं पता कि प्राइस दस परसेंट कम हो चुका है। हुआ क्या कि व्यक्ति ने जाकर दो सौ सत्तर रुपये दिए उसको, व्यक्ति ने जाकर दो सौ सत्तर रुपये दिए किसको, दुकानदार को। तो दुकानदार ने उतनी ही चीनी तोल कर दी जितनी वो पहले देता था, ठीक है ना। दुकानदार ने क्या करा, क्या जितनी चीनी पहले देता था उतनी ही चीनी तोल कर दी और उसके साथ कुछ अमाउंट वापस करा, उसके साथ कुछ अमाउंट वापस करा। कितना अमाउंट वापस करा भाई, जितना चीनी का प्राइस कम हुआ है उतना ही अमाउंट तो वापस करेगा वो। उसने कितना अमाउंट वापस करा, जितना चीनी का प्राइस कम हुआ उसने उतना ही अमाउंट तो वापस करा, ठीक है। तो उसने कितना परसेंट वापस करा, यानी 270 का 10 परसेंट, भाई 10 परसेंट चीनी कम हुई है तो वो 270 का 10 परसेंट तो वापस करेगा, ठीक है। तो 270 का उसने 10 परसेंट वापस कर दिया, तो 10 परसेंट होता कितना, 270 का सत्ताईस रुपये। यानी दुकानदार उस, उस व्यक्ति ने करा क्या कि दुकानदार को दो सत्तर रुपये जाकर दिए, तो दुकानदार जितने भी चीनी पहले देता था उतनी चीनी दी और सत्ताईस रुपये उसको वापस कर दिए, किसको, व्यक्ति को, ठीक है। सत्ताईस रुपये वापस कर दिए, जितनी भी मात्रा में चीनी पहले देता था उतनी ही चीनी उसको दे दी तोलकर। अब व्यक्ति करता क्या है कि वो पैसे वापस नहीं लेता, वो कहता है कि जो, जो ये पैसे वापस दे रहे हो इसके बदले में हमें चीनी दे दो, जितने ही पैसे वापस दे रहे हो हमको इसके बदले में चीनी दे दो, ठीक है। तो दुकानदार चीनी देता कितना है, पाँच किलो, यानी कि जो पाँच किलो चीनी मिलती है कितने मिलती है, सत्ताईस रुपये मिलती है। यानी पाँच किलो चीनी जो है कितने मिलती है, सत्ताईस मिलती है। जब पाँच किलो चीनी सत्ताईस में मिलती है, जब पाँच किलो चीनी सत्ताईस में मिलती है तो एक किलो चीनी कितने में मिलेगी, पाँच पंजे पच्चीस और पाँच चौक बीस, पाँच रुपये पर के जी। ये है इसका चीनी का न्यू प्राइस।
इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है, बस क्वेश्चन को समझ लिया तो क्वेश्चन करना बहुत आसान है, ठीक है ना। वरना इसके दो फॉर्मूले बनेंगे, न्यू प्राइस के लिए अलग बनेगा और ओल्ड प्राइस के लिए अलग बनेगा, उन फॉर्मूले को याद रखना। वैसा फॉर्मूले भी आसान ही है, लेकिन फ़ायदे क्या याद रखें फॉर्मूले को, ठीक है। तो उसने करा क्या, उसने दो सत्तर रुपये जितना भी अमाउंट है उसका उतना ही परसेंट निकालेंगे जितना परसेंट कमी या वृद्धि होगी, ठीक है। अगर चीनी, अगर वस्तु के मूल्य में कमी होगी तो वस्तु ज़्यादा मिलेगी, अगर वस्तु के मूल्य में वृद्धि होगी तो क्या होगी, वस्तु के मूल्य में वृद्धि होगी तो वस्तु का अमाउंट कम मिलेगा, ठीक है। तो दस परसेंट की कम हुई, दो सत्तर का दस परसेंट कितना होगा, सत्ताईस, तो या तो सत्ताईस रुपये ले लो या फिर पाँच किलो चीनी। तो उसने पाँच किलो चीनी ली, ठीक है। तो एक किलो चीनी का मूल्य कितना हो गया, कितना हो गया, पाँच दशमलव चालीस, पाँच दशमलव चार रुपये, ठीक है ना, या पाँच रुपये चालीस पैसे, या पाँच रुपये चालीस पैसे, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए। अब देखो आगे, अब उसने ये नहीं, उसने ये नहीं पूछा कि न्यू प्राइस बताओ, उसने पूछा नया मूल्य और पुराने मूल्य का अंतर। तो देखो प्राइस के साथ हुआ क्या कि ओल्ड प्राइस और न्यू प्राइस, प्राइस के साथ हुआ क्या कि प्राइस पहले सौ परसेंट रहा होगा, अब प्राइस क्या हो गया, दस परसेंट कम हो गया, कितने परसेंट हो गया, नब्बे परसेंट हो गया। तो प्राइस के रेशियो में कितना चेंज आया देखो, कितना हो गया, दस रेशियो नौ, यानी कि जिसका मूल्य पहले दस था घट के कितना हो गया, नौ, कितना हो गया, नौ। और न्यू प्राइस इसके अकॉर्डिंग ये कितना है, फाइव पॉइंट फोर, यानी नौ की वैल्यू जो दे रखी है कितनी दे रखी है, जो नौ की वैल्यू दे रखी है कितनी दे रखी है, नौ की जो वैल्यू दे रखी है वो दे रखी है फाइव पॉइंट फोर, कितनी दे रखी है, फाइव पॉइंट फोर। और हमसे पूछा है कि नया मूल्य पुराने मूल्य का डिफरेंस, तो देखो नया मूल्य पुराने मूल्य का डिफरेंस कितने का है, एक का, तो हमसे पूछिए एक की वैल्यू five point four upon nine, ठीक है। जब काटें कितना हो जाएगा ये पॉइंट सिक्सटी, यानी कितना हो गया, ये हो गया साठ पैसे, यानी कि पुराने मूल्य और नए मूल्य में जो डिफरेंस है कितने पैसे का है, कितने पैसे का है, साठ पैसे का डिफरेंस है, ठीक है ना। यह है इस क्वेश्चन का आंसर, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। बात करें क्वेश्चन नंबर सत्रह की, एक सौ सत्रह की, तो वन सेवनटीन है क्या कि कुछ पुस्तकों के मूल्य में चालीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाने पर चौरासी रुपये में पहले आ, से आठ पुस्तकें कम मिलती हैं, तो प्रत्येक पुस्तक का आरंभिक मूल्य ज्ञात कीजिए। तो देखो प्राइस कितना हुआ, चालीस प्रतिशत, ठीक है। तो चौरासी का चालीस प्रतिशत मैंने अभी बताया था कि उस जो अमाउंट दे रखा होगा उसका उतना ही परसेंट निकालेंगे जितना परसेंट वो कमी या वृद्धि दे रखी होगी। तो चालीस परसेंट निकालें कितना हो जाएगा, देखो बीस दूनी चालीस और बीस चौक अस्सी, सॉरी बीस चौक बीस दूनी चालीस और बीस पंजे सौ, ठीक है। तो अब इसकी दो सौ गुणा कर दो कितना हो गया, चौरासी दूनी कितना हो गया, आठ दूनी सोलह और दो चौका आठ, एक सौ अड़सठ बटे पाँच, तो कितना हो गया इसको काटो, कितना हो गया पाँच तिया पंद्रह, कितना बचा एक बचा, कितना हो गया अठारह, ठीक है ना, अठारह हो गया। तो पाँच तिया पंद्रह और पाँच छंग तीस, यानी तैंतीस रुपये साठ पैसे, तैंतीस रुपये साठ पैसे, ठीक है। चौरासी रुपये का जो चालीस परसेंट बना वो तैंतीस रुपये साठ पैसे बना, ठीक है। तो अब दुकानदार क्या करेगा, अगर मैं उसे चौरासी रुपये ले जाकर जाकर दूंगा, अगर मैं उसे चौरासी रुपये जाकर दूंगा और उससे उतनी ही पुस्तकें मांगूंगा जितनी पुस्तकें पहले, जितनी पुस्तकें पहले लेता था मैं, ठीक है, तो मुझसे तैंतीस रुपये साठ पैसे और मांगेगा। तो मैं उससे कहूँगा मुझे पुस्तकें, मुझे, ठीक है ना, तैंतीस रुपये साठ पैसे तो मेरे पास है नहीं, ठीक है, तो करना क्या है, बोले पुस्तकें ले लो, जितनी जितनी पुस्तकें बनती हैं तैंतीस रुपये साठ पैसे की उतनी पुस्तकें रख लो आप अपने पास। तो वो रख, पुस्तकें रखता कितनी है, पुस्तकें रखता है वो आठ, तो एक पुस्तक का प्राइस कितना हो गया, तैंतीस दशमलव छः डिवाइड बाई आठ रखता है ना अपने पास वो, हाँ आठ पुस्तकें रखता है, आठ, कितना हो गया, आठ चौक बत्तीस और आठ तीन सोलह, ये तो हो गया पुस्तकों का न्यू प्राइस, ये तो हो गया एक पुस्तक का न्यू प्राइस। उसने पूछा है पुस्तक का ओल्ड प्राइस बताओ, तो प्राइस देखो ओल्ड प्राइस और न्यू प्राइस, ठीक है, प्राइस में कितनी वृद्धि है, चालीस परसेंट की, इसका मतलब पहले प्राइस पाँच रहा होगा, बाद में कितना हो गया वो सात हो गया होगा, ठीक है। इसको सौ परसेंट, इसको एक सौ चालीस परसेंट से रेशियो बना लिया मैंने, ठीक है। तो न्यू प्राइस दे कितना रखा है फोर पॉइंट टू, तो सात की वैल्यू दे रखी है हमें फोर पॉइंट टू और हमसे पूछी छः की पाँच की वैल्यू, तो पाँच की वैल्यू कितनी हो जाएगी फोर पॉइंट टू अपॉन सात गुणा पाँच, ठीक है ना, सात छिंग बयालीस यानी पॉइंट सिक्स, कितना हो गया छः पंजे तीस यानी कि तीन रुपये, यानी कि पुस्तक का ओल्ड प्राइस था कितना, तीन रुपये, कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो डिफरेंस पूछे तो दो की वैल्यू निकाल दो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह की। तो एक सौ अठारह क्वेश्चन नंबर है क्या कि चीनी के मूल्य में बीस परसेंट की कमी हो जाने पर मुझे छः सौ रुपये में पाँच किलो अतिरिक्त चीनी खरीदने का अवसर मिला। तदनुसार चीनी की कम होने से पहले चीनी की कीमत कितने रुपए प्रति किलोग्राम थी, प्रति किलोग्राम थी। यहाँ भी ओल्ड प्राइस ही पूछा है, इस क्वेश्चन को और करवा देता हूँ, ठीक है ना। बाकी आगे, आगे जो सेम टाइप क्वेश्चन आएंगे उन्हें नहीं कराऊंगा, ठीक है ना, वो खुद करने होंगे। उसने कहा कि छः सौ रुपये में पाँच किलो चीनी ज़्यादा मिलती है जब, जब बीस परसेंट प्राइस कम हो जाता है। तो छः सौ का अगर हम बीस प्रतिशत निकालने की कोशिश करें तो वो होता है एक सौ बीस रुपये, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और एक सौ बीस रुपये में ही हमें कितने किलो चीनी मिलती है, पाँच किलो चीनी मिलती है। तो एक किलो का प्राइस कितना हो गया, चौबीस रुपये पर के जी। ये तो हो गया चीनी का न्यू प्राइस, कोई दिक्कत नहीं है। और हमसे पूछा है ओल्ड प्राइस, तो रेशियो बना लो चाहे तो, इतना तो आता ही होगा जब परसेंटेज पढ़ाए तो।
ठीक है, बीस परसेंट की कमी यानी कि पाँच से चार हो गया प्राइस, कोई दिक्कत नहीं है। तो चार की वैल्यू कितनी रखी है, चौबीस, कितने गुना कर दिया, छः गुना, तो इसको भी तो छः गुना कर दो, तीस रुपये। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, एक सौ उन्नीस की बात करते हैं। एक सौ उन्नीस है क्या कि एक वस्तु के, एक वस्तु की कीमत में दस परसेंट की कमी होने पर एक व्यक्ति दो सौ पच्चीस रुपये में पच्चीस किलो चीनी ज़्यादा खरीद सकता है। तदनुसार उस वस्तु की मूल कीमत प्रति किलोग्राम थी। सेम क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस की। एक सौ बीस क्या है कि गेहूं के मूल्य में चार सौ पचास, सॉरी, गेहूं के मूल्य में दस प्रतिशत की कमी होने पर एक व्यक्ति एक रुपये में, कितने रुपए में, एक रुपये में पचास किलोग्राम गेहूं अधिक खरीद सकता है। तदनुसार उस कमी से पहले एक रुपये में कितना गेहूं खरीदा जा सकता था। ठीक है, देखो इस क्वेश्चन को मैं करवा देता हूँ। इस वाले क्वेश्चन को हम इसी क्वेश्चन से रिलेट करेंगे, ठीक है। मैं साइड में लिख देता हूँ। मैंने क्या करा था इस क्वेश्चन में कि जितना अमाउंट दे रखा था उसका उतना ही परसेंट निकाला था जितना परसेंट उसने कमी या वृद्धि दे रखी थी, तो 120 आया। 120 को मैंने उससे भाग किया था जितना अमाउंट दे रखा था, तो ये क्या आएगा हमारे पास। इसी क्वेश्चन से मैं इस क्वेश्चन को रिलेट करूंगा, ठीक है। उसने कहा है एक रुपया, क्वेश्चन नंबर है 120, क्या है कि एक रुपया, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एक रुपये का उतना ही परसेंट निकालेंगे जितना परसेंट दे रखा है क्वेश्चन में। कितना परसेंट दे रखा है, दस परसेंट, तो दस परसेंट निकालेंगे, कमी या वृद्धि वो तो बात की बात है। दस परसेंट तो कितना हो गया, एक बटे दस। जब हमने छः सौ का बीस परसेंट निकाला तो आया बीस, एक सौ बीस रुपये। जब हमने दस, एक रुपये का दस परसेंट निकाला तो एक, एक बटे दस रुपये आ गया, ठीक है। अब उसके पास एक ऑप्शन था, या तो वो एक बटे दस रुपये वापस ले ले, ठीक है, क्योंकि प्राइस कम हुआ है, या तो वो एक बटे दस रुपये वापस ले ले, या फिर उतने ही रुपए की क्या ले ले, वो गेहूँ ले ले, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्या था, एक सौ बीस रुपये वापस ले लो या फिर पाँच किलो चीनी ले लो, चीनी गेहूँ जो भी था, एक सौ बीस रुपये वापस ले लो या पाँच किलो चीनी ले लो, ठीक है। और यहाँ भी क्या है कि एक बटे दस रुपये वापस ले लो और या फिर पाँच किलो, सॉरी पचास ग्राम गेहूँ ले लो। तो वो करता क्या है यहाँ, वो करता है पाँच किलो गेहूँ लेता है, ठीक है। तो एक किलो गेहूँ का मूल्य कितना हो गया, एक सौ बीस बटे पाँच। और यहाँ भी करता क्या है वो, यहाँ भी क्या करता है वो, यहाँ भी करता क्या है, यहाँ भी गेहूँ लेता है वो, ठीक है। कितना लेता है, पचास। तो एक बटे दस को जब हम पचास से भाग करेंगे तो पचास यहीं रह जाएगा, क्या हो जाएगा, पचास यहीं रह जाएगा, ठीक है। ये हो गया एक ग्राम एक ग्राम गेहूँ का मूल्य, ठीक है। और हम इसको गौर से देखें तो यहाँ ऊपर क्या लिखा है, रुपया, और नीचे क्या लिखा है, आर्टिकल की मात्रा, ठीक है। यहाँ भी ऊपर क्या लिखा है, रुपया, और नीचे क्या लिखा है, आर्टिकल की मात्रा। कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो कोई दिक्कत नहीं है, तो कितना हो गया, वन बाई पाँच सौ, ठीक है। यानी कि अब ये क्या हमारे पास, ये तो न्यू न्यू प्राइस है ना, ये तो क्या है हमारे पास, ये हमारे पास न्यू प्राइस है। ये क्या हमारे पास, ये न्यू प्राइस है हमारे पास। ये है क्या न्यू प्राइस? हम न्यू प्राइस को ऐसा भी तो बोल सकते हैं कि एक सौ बीस रुपये में पाँच किलो चीनी, भाई इसको ऐसा भी तो बोल सकते हैं कि एक सौ बीस रुपये में पाँच किलो चीनी, ठीक है। तो हम इसको क्या, इसको ऐसा नहीं बोल सकते कि एक रुपये में पाँच सौ ग्राम गेहूँ बोल सकते हैं ना। यानी कि न्यू प्राइस है क्या कि एक रुपया खर्च करोगे तो पाँच सौ ग्राम गेहूँ मिलेंगे। न्यू प्राइस है क्या कि अगर एक रुपया खर्च करोगे तो पाँच सौ ग्राम गेहूँ मिलेंगे। उसने पूछा है कि पहले कितने मिलते थे एक रुपये में, तो ये पचास ग्राम पाँच सौ ग्राम कब है, जब पचास ग्राम की वृद्धि हुई है तो पहले कितने मिलते होंगे, पहले तो उससे पचास ग्राम कम मिलते होंगे ना। तो पाँच सौ ग्राम माइनस का पचास ग्राम कितना होगा, पहले एक रुपये में साढ़े चार सौ ग्राम मिलते होंगे। कोई दिक्कत नहीं है ना, ठीक है। तो देखो अगर क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस है क्या कि चीनी की कीमत में 20 परसेंट की कमी हो जाने पर श्री भद्र तीन सौ बीस रुपये में पाँच किलो चीनी ज़्यादा खरीद लेते हैं। चीनी का प्रति, चीनी की मूल प्रति, चीनी की मूल कीमत प्रति किलोग्राम थी। सेम क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस की। एक सौ बाईस क्या है, चीनी के मूल्य में दस परसेंट की कमी हो जाने पर एक व्यक्ति दो सत्तर रुपये में एक किलो चीनी ज़्यादा खरीदी, चीनी की प्रति किलोग्राम कीमत कितनी थी। सेम क्वेश्चन है, ठीक है। एक सौ तेईस की बात करते हैं, ठीक है ना। एक सेब की कीमत 20 परसेंट की वृद्धि होने पर एक व्यक्ति चौवन रुपये में 10 सेब ज़्यादा खरीद सकता है। सेब की कम की गई कीमत प्रति दर्जन कितनी होगी, यानी कि यहाँ उसने न्यू प्राइस पूछा है, ठीक है। तो देखो प्राइस में क्या हुआ, प्राइस क्या हुआ, बीस प्रतिशत कम, ठीक है। अमाउंट है कितना, चौवन रुपये। तो मैंने कहा कि उस अमाउंट का उतना ही परसेंट निकालो जितना परसेंट की कमी या वृद्धि रखी है। इसका जब बीस परसेंट निकालेंगे हम, बीस परसेंट निकालेंगे, चौवन दूनी एक सौ आठ, यानी कि दस दशमलव आठ रुपये, दस दशमलव आठ रुपये। कितना रुपये, दस दशमलव आठ रुपये, ठीक है। अब इस दस दशमलव आठ रुपये में वो कितने सेब ज़्यादा खरीदता है, दस सेब ज़्यादा खरीदता है। कितने सेब ज़्यादा खरीदता है, दस सेब ज़्यादा खरीदता है। तो एक सेब का मूल्य कितना हो गया, एक सेब का मूल्य कितना हो गया, दस दशमलव आठ बटे कितना है यहाँ पे, दस है ना, हाँ बटे दस। पॉइंट हटाओ यहाँ से, यहाँ हो गया जीरो, ठीक है। अब उसने क्या पूछा है आगे, उसने पूछा है कि सेबों की कम की गई कीमत प्रति दर्जन कितनी होगी। ठीक है, तो देखो यहाँ से एक सेब की कीमत निकाल लो, ये यहाँ से ये हटेंगे दो, दो जीरो हटेंगे नीचे, यहाँ पॉइंट लग जाएगा, कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो एट। ये है हमारे पास, ये क्या हमारे पास, ये हमारे पास है न्यू प्राइस, ये क्या हमारे पास न्यू प्राइस। ठीक है, अब वो पूछ रहा है कि न्यू प्राइस एक सेब का नहीं बताना, कितने सेब का बताना है, बारह सेब का, तो बारह से गुणा कर दो ना, तो बारह सेब का प्राइस कितना हो जाएगा, इसकी बारह से गुणा कर दो, वन पॉइंट जीरो एट गुणा बारह, ठीक है, तो बारह कम बारह और बारह अट्ठे छियानवे, यानी बारह रुपये छियानवे पैसे, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस था, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस की। एक सौ चौबीस है क्या कि किसी वस्तु की कीमत में इक्कीस प्रतिशत की कमी होने पर कोई व्यक्ति सौ रुपये में तीन के जी वस्तु अधिक खरीद सकता है, तो वस्तु की प्रति किलोग्राम कम की गई कीमत है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस की। एक वस्तु को छियानवे रुपये में बेचा गया, यदि उस पर प्राप्त लाभ का प्रतिशत संख्या में उसके लागत मूल्य के बराबर हो तो उस वस्तु का लागत मूल्य कितना है। ठीक है, तो देखो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हमें दो फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे। इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए हमें दो फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे। कौन कौन से फॉर्मूले याद रखने पड़ेंगे देखो, ठीक है, मैं दोनों लिख देता हूँ यहाँ पे। पहला फॉर्मूला क्या है कि जो लाभ प्रतिशत बरा संख्यात्मक रूप से संख्यात्मक रूप से लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है, लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है, तब क्या होगा, तब हमारे पास कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला होगा दस गुणा स्क्वायर रूट ऑफ पच्चीस प्लस सेलिंग प्राइस माइनस का पचास। इसको हमें फॉर्मूले को याद रखना पड़ेगा। ठीक है, दूसरा फॉर्मूला क्या होगा इसका, जब हानि प्रतिशत, हानि प्रतिशत, ठीक है ना, संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है, तब कॉस्ट प्राइस क्या होगा हमारे पास, दस गुणा पच्चीस माइनस का सेलिंग प्राइस माइनस का पचास। जब लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से बराबर है, जब लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है तो एक आंसर पॉसिबल है। जब हानि प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है तो दो आंसर पॉसिबल है। ठीक है, दो आंसर पॉसिबल है, इसके आएंगे दो आंसर। कितने आंसर आएंगे, दो आंसर।
और दोनों आंसर का सम कितना होगा? सौ होगा। जब हानि प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है तो जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे होंगे तो हमें दो को दो आंसर मिलेंगे, एक मिलेगा, दो आंसर मिलेंगे, ठीक है ना, और दोनों का सम कितना होगा? दोनों का सम होगा सौ। जैसे अगर एक का प्राइस आता है साठ, तो दूस एक मान लेते हैं आंसर आ गया साठ, और साठ ऑप्शन में नहीं है हमारे पास, आंसर आ गया साठ, साठ ऑप्शन में नहीं है, तो क्या ऑप्शन में होगा? चालीस होगा। अगर साठ ऑप्शन में साठ लगा देंगे, अगर साठ ऑप्शन में नहीं है तो फिर चालीस लगाना पड़ेगा हमें, ठीक है। चलो अब बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन में क्या कह रखा है, उसने क्या रखा है कि एक वस्तु को छियानवे रुपये में बेचा गया, कितने में बेचा गया? नाइन्टी सिक्स में बेचा गया। यदि उस पर प्राप्त लाभ का प्रतिशत संख्यात्मक रूप से लागत मूल्य के बराबर है तो वस्तु का लागत मूल्य कितना है। तो ये वाला फॉर्मूला है क्योंकि लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है। उसने पूछा कॉस्ट प्राइस, तो कॉस्ट प्राइस कितना हुआ देखो, दस गुणा, ठीक है ना, पच्चीस प्लस है कितना वो नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स है ना, और नाइन्टी सिक्स माइनस का फिफ्टी, तो दस गुणा ये हो जाएगा यहाँ से एक सौ इक्कीस माइनस का पचास, कितना हो गया? दस गुणा ग्यारह माइनस का पचास, तो एक सौ दस माइनस का पचास कितना हो गया? साठ रुपये। ये हो गया इसका कॉस्ट प्राइस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये था क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ छब्बीस की। एक सौ छब्बीस है क्या कि एक वस्तु एक सौ चवालीस रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को जो लाभ होता है वह वह प्रतिशत लाभ उस वस्तु के लागत मूल्य के बराबर है, तदनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य कितना है। सेम क्वेश्चन है, इसको भी करवा देता हूँ मैं, ठीक है ना, यही क्वेश्चन है, यही फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। देखो उसने कहा है किस कॉस्ट प्राइस बताना है जब लाभ प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर, तो दस गुणा पच्चीस और सेलिंग प्राइस का वैल्यू रखनी है बस एक सौ चवालीस माइनस का पचास, तो दस गुणा कितना हो गया, हो गया वन सिक्सटी नाइन माइनस का पचास, दस ये आ जाएगा तेरह माइनस का पचास, कितना हो गया एक सौ तीस माइनस का पचास, कितना हो गया अस्सी, अस्सी रुपये, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। ये था वन ट्वेंटी सिक्स, अब बात करते हैं वन ट्वेंटी सेवन की। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उनतालीस रुपये है, कितना है उनतालीस रुपये। यदि उसका लागत मूल्य संख्यात्मक रूप से उसके लाभ लाभ प्रतिशत के बराबर है तो लागत मूल्य कितना है। सेम क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अब बात करते हैं क्वेश्चन एक सौ अट्ठाईस की। एक सौ अट्ठाईस है क्या कि कुमार एक वस्तु इक्कीस में बेचता है तो उसको उतने ही प्रतिशत की हानि होती है जितने की उसने वस्तु क्रय की थी तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना था? देखो यहाँ हानि प्रतिशत संख्यात्मक रूप से किसके बराबर है? कॉस्ट प्राइस के बराबर है। तो मैंने जब इसका फॉर्मूला बताया था तो मैंने कहा था कि दो आंसर आ रहे होंगे और दोनों का सम कितना होगा? सौ होगा। तो यहाँ जो ऑप्शन दे रखे हैं ना, उन दोनों से जिसका सम सौ बैठ रहा होगा वही हमारा आंसर होगा। इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं थी, ठीक है ना। पहला ऑप्शन सौ मिलेगा नहीं, क्योंकि सौ प्लस एक सौ इक्कीस कितना हो? एक सौ इक्कीस हो गया। छत्तीस सत्ताईस सौ होता नहीं है, अट्ठाईस सैंतालीस सौ होता नहीं है, ठीक है। तो आंसर कितना हो गया? तीस और सत्तर। मैं इसको सॉल्व करा देता हूँ, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं थी, क्यों? क्योंकि उसने ऑप्शन ही ऐसे दिए थे उसमें, ठीक है ना। जिसका सम सौ हो रहा होगा वही हमारा आंसर होगा। अगर दो ऑप्शन सौ बन रहे होते तो हम चेक कर लेते इसको, ठीक है ना। देखो जब हानि प्रतिशत संख्यात्मक रूप से कॉस्ट प्राइस के बराबर है तो जो कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला होता है वो होता है दस गुणा स्क्वायर रूट ऑफ पच्चीस माइनस का सेलिंग प्राइस माइनस का पचास। उसने पूछा कॉस्ट प्राइस बराबर दस गुणा कितना दे रखा है, उस सेलिंग प्राइस दे रखा है उसने इक्कीस रुपये माइनस का पचास, कितना हो गया दस गुणा, ठीक है ना, ये कितना हो गया स्क्वायर रूट ऑफ फोर माइनस का पचास, दो और दस कितना हो गया बीस माइनस का पचास कितना हो गया तीस रुपये। माइनस को छोड़ देंगे, क्यों? क्योंकि प्राइस कभी माइनस में नहीं हो सकता, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितना हो गया सौ, सॉरी तीस हो गया, कितना हो गया तीस। तो एक आंसर तो तीस हो गया हमारे पास, दूसरा आंसर कितना होगा? दूसरा सेवेंटी होगा, क्योंकि दोनों का सम सौ होना चाहिए, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं है। चलो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन एक सौ उनतीस की बात करते हैं। एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस क्या है कि विनय ने एक हाथ घड़ी पचहत्तर में बेची, जिससे उसे घड़ी की लागत कीमत के बराबर प्रतिशत लाभ हुआ, तो लागत मूल्य कितना था? सेम क्वेश्चन, ठीक है ना। बात करते हैं क्वेश्चन एक सौ तीस की, ठीक है ना। एक आदमी एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि उसने वह बीस परसेंट कम पर खरीदी होती और पाँच रुपये कम पर बेची होती तो पच्चीस परसेंट का लाभ होता, वस्तु का क्रय मूल्य कितना है। देखो इस क्वेश्चन को हम एक लाइन में सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। देखो कैसे करेंगे, देखो उसने कहा है कि एक आदमी एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, एक आदमी एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस तो हमेशा ही सौ परसेंट होता है, कॉस्ट प्राइस क्या होता है? सौ परसेंट होता है, ठीक है। भाई कोई वस्तु लाओगे खरीद के सौ परसेंट में खरीद के लाओगे, तुम्हारे लिए सौ परसेंट ही होगा वो, ठीक है। उसने कहा है एक दुकानदार उसे बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, जब वो बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है इसका मतलब सौ परसेंट में खरीदेगा तो एक सौ बीस परसेंट में बेचेगा, ठीक है। अब उसने कहा है यदि वह उसे बीस परसेंट कम पर खरीदता, यदि वह उसे बीस परसेंट कम पर खरीदता, अगर वो बीस परसेंट कम पर खरीदेगा तो सौ परसेंट में ना खरीद के कितने में खरीदेगा? अस्सी परसेंट में खरीदेगा।
ठीक है, उसने कहा है कि एक दुकानदार एक वस्तु को सौ पर, एक दुकानदार एक वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि वह, ठीक है ना, यदि वह दस बीस परसेंट कम पर खरीदता, यदि वह बीस परसेंट कम पर खरीदता और पाँच रुपये कम पर बेचता, यानी जितने की पहले बेच रहा था उससे पाँच रुपये कम पर बेचता, ठीक है, कोई दिक्कत? तो ये क्या हो गया, सेलिंग प्राइस हो गया, ये भी, भी कॉस्ट प्राइस है, ये अभी भी कॉस्ट प्राइस है। तो उसे लाभ होता कितने परसेंट का, तो उसे लाभ होता कितने परसेंट का, पच्चीस परसेंट का लाभ होता। तो लाभ कितने परसेंट का होता, पच्चीस परसेंट का लाभ होता, यानी कि सेलिंग प्राइस कितना बनेगा यहाँ से बनेगा एक सौ पच्चीस बटे सौ। क्यों? क्योंकि पच्चीस परसेंट का लाभ पर बेचेगा तो एक सौ पच्चीस परसेंट में बेचेगा, ठीक है ना। तो अब ये हो क्या हो गया सेलिंग प्राइस, और ये भी सेलिंग प्राइस, दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। अब काट दो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौका सौ और चार से काटेंगे बीस बार, ठीक है, कितना हो गया एक सौ बीस प्रतिशत माइनस का पाँच बराबर बीस पंजे सौ प्रतिशत, ठीक है। तो जब इसको इधर लेकर आएंगे और इसको इधर लेकर जाएंगे तो बचेगा ये बीस प्रतिशत बराबर पाँच। हमसे क्या पूछा है उसने, हमसे पूछा है उसने, हमसे क्या पूछा है, हमसे पूछा है उसने क्रय मूल्य यानी सौ परसेंट, यानी बीस परसेंट की वैल्यू कितनी है हमारे पास, पाँच। हमसे पूछा सौ परसेंट, तो सौ परसेंट बनाने के लिए इसको पाँच से गुणा करनी पड़ेगी तभी जाके सौ परसेंट होगा, और इसको बढ़ाने के लिए पाँच से गुणा करनी पड़ेगी, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस, कोई दिक्कत नहीं है, यानी कि उसका जो कॉस्ट प्राइस था कितना था, पच्चीस रुपये था, ठीक है। ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन, ये था क्वेश्चन नंबर वन थर्टी का। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन थर्टी वन की। क्वेश्चन नंबर वन थर्टी वन है क्या कि एक व्यक्ति एक वस्तु पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता है, यदि उसने वही वस्तु बीस परसेंट कम पर खरीदी होती और दस रुपये पचास पैसे कम पर बेची होती तो तीस परसेंट का लाभ होता, तदनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य कितना है ज्ञात कीजिए, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन थर्टी वन। तो सेम क्वेश्चन है, मैं इसको करा देता हूँ, ठीक है ना। देखो उसने कहा है कि एक व्यक्ति एक वस्तु बीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि उसने वही वस्तु बीस परसेंट यदि उसने वही वस्तु बीस परसेंट से कम में खरीदी होती, पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचता है यानी एक सौ पच्चीस परसेंट में बेचता है, ठीक है। उसने वही वस्तु बीस परसेंट कम पर खरीदी होती, अस्सी परसेंट में खरीदी होती और उसे दस रुपये पचास पैसे कम पर बेचा होता, यानी कि इससे जितने बेच रहा था उससे दस रुपये पचास पैसे कम पर बेचा होता, तो उसे तीस परसेंट का लाभ होता, तो उसे तीस परसेंट का लाभ होता, ठीक है। कर दो सॉल्व, कितना हो गया एक सौ पच्चीस प्रतिशत माइनस का दस दशमलव पाँच जीरो बराबर तेरह अट्ठे एक सौ चार प्रतिशत, ठीक है। जब माइनस करेंगे इसको तो बचेगा इक्कीस प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास, दस दशमलव पाँच, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसने क्या पूछा है, उसने पूछा है यहाँ से कि क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए, सौ परसेंट पूछा है तो सौ परसेंट निकाल दो, कितना हो जाएगा इक्कीस गुणा सौ, ठीक है। तो पॉइंट हटाओ यहाँ से, नीचे दो जीरो बढ़ा दो तो ये कट जाएगा यहाँ से, ठीक है ना। इक्कीस पंजे एक सौ पाँच, कितना हो जाएगा उसका, पचास रुपये। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस की। तो क्वेश्चन नंबर एक सौ बत्तीस है क्या कि एक वस्तु बारह परसेंट लाभ पर बेची गई, यदि उसका लागत मूल्य दस परसेंट कम होता और बिक्री पाँच दशमलव पाँच सा-, पाँच दशमलव सात पाँच रुपये अधिक होती तो तीस परसेंट लाभ होता। उस पर बीस परसेंट लाभ पाने के लिए उसे कितने रुपये में बेचना चाहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को मैं करा देता हूँ, ठीक है ना। उसने कहा है कि उसे बारह परसेंट के लाभ पर बेचता है, यानी एक सौ बारह परसेंट में बेचता है, ठीक है, और दस परसेंट कम पर ख़रीदा होता और पाँच दशमलव सात पाँच रुपये अधिक में बेचा होता तो उसे तीस परसेंट का लाभ होता, ठीक है। इसको काट देंगे, ठीक है। कितना हो जाएगा, ये जाएगा एक सौ बारह प्रतिशत प्लस पाँच दशमलव सात पाँच बराबर तेरह नौ सत्रह, ठीक है। तो इसको इधर ले, इसको इधर लेकर जाएंगे तो हो जाएगा पाँच प्रतिशत बराबर हो जाएगा पाँच दशमलव सात पाँच। उसने पूछा क्या है, उसने पूछा हमसे कॉस्ट प्राइस, तो सौ परसेंट पूछा है, ठीक है। चाहे तो बीस से गुणा कर दो, सौ परसेंट निकाल दो, ठीक है। तो सौ परसेंट कितना हो गया यहाँ से, हो गया पाँच दशमलव सात पाँच बटे पाँच गुणा सौ, ठीक है ना। ये पॉइंट हटाओ, नीचे सौ बढ़ जाएंगे, सौ से सौ बढ़ कितना हो गया, पाँच ही कम पाँच, ठीक है ना, पाँच ही कम पाँच और पाँच पंचे पच्चीस, कितना हो गया एक सौ पंद्रह रुपये। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ आज तक आज की वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन नंबर एक सौ तैंतीस से बात करेंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो चलो।